बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Hope all of you are fine. We are gonna start our next lecture for general math of class eighth and ninth. हम chap 3 कर रहे थे, एक्सरसाइज 3.1 कर रहे थे, जो पांच क्वेश्चन हमसे कंप्लीट कर चुके हैं, अब थ्री क्वेश्चन रह गए हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स आप लोगों के सामने बोर्ड पे लिखा हुआ है, मैं आप लोगों के लिए रीड कर देती हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, find the cost price if a fan is sold for rupees one one thousand four hundred and seventy to get a profit one by six of its cost price. Question हमें यह कह रहा है कि हमने कॉस्ट प्राइस मालूम करनी है, ठीक है, कॉस्ट प्राइस मालूम करनी है। कंडीशन हमें क्या दी हुई है कि अगर एक फ़ैन को इतने रुपए में बेचा गया है, ठीक है, इतने रुपए में किस वजह से बेचा गया है, ताकि प्रॉफिट लिया जा सके वन बाय सिक्स, ठीक है, यानी जो भी कॉस्ट प्राइस थी उसका वन बाय सिक्स प्रॉफिट लिया जा लिया जा सके, तो हमने इसको इतने में सेल किया। अब ना तो ये परसेंटेज है और ना ही ये रुपीस हैं, ठीक है, बल्कि कॉस्ट प्राइस का एक फ्रैक्शन है, ठीक है, कि कॉस्ट प्राइस का वन बाय सिक्स हिस्सा जो है वो प्रॉफिट में लिया गया, ठीक है। जैसे लेट सपोज बीस आप कह लें कि दो हज़ार की कोई चीज़ थी तो उसका वन बाय सिक्स हिस्सा जो है हमने उसमें से प्रॉफिट निकाल लिया है, ठीक है। तो फाइंड हम कैसे करेंगे, सोल्यूशन आप ऐसे स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आप लिखेंगे सेलिंग प्राइस, ठीक है, सेलिंग प्राइस आपके पास क्या है, वन फोर सेवन ज़ीरो, ठीक है। प्रॉफिट आपके पास क्या है, one by six, not rupees not percentage, one by six of cost price, ये आपके पास प्रॉफिट है, ठीक है। अब यहाँ पर हम सिंपल सा फार्मूला लगाते हैं। सेलिंग प्राइस का फार्मूला हमारे पास क्या होता है, कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट, ऐसे ही होता है, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस तो हमें नहीं मालूम, प्रॉफिट हमें मालूम है कि वन बाय सिक्स है कॉस्ट प्राइस का, ठीक है। साथ मैंने क्या लिखा है, कॉस्ट प्राइस। प्रॉफिट कितना है, जो भी कॉस्ट प्राइस है उसका वन बाय सिक्स पार्ट है, ठीक है। तो अब यहाँ पर भी हम सिंपल वही करेंगे, cost price cost price common ले लें तो हमारे पास क्या बच जाएगा, वन प्लस वन बाय six, और अगर हम इसको फर्दर सॉल्व कर लें तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, six one six plus one by six, यानी कि cost price seven by six, ठीक है, seven by six of cost price. और यहाँ पर हमारे पास क्या है, सेल प्राइस। अब मालूम हमें क्या करना है, कॉस्ट प्राइस। तो according to the equation method हम क्या करेंगे, कॉस्ट प्राइस को यहाँ पर अकेला छोड़ेंगे और सेवन बाई सिक्स को इक्वल के दूसरी साइड पे ले जाएंगे। तो क्या होता है कि जब कॉस्ट यहाँ से फ्रैक्शन उधर जाती है तो वो उलट जाती है। तो कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगी? सेल प्राइस का सिक्स बाय सेवन पोर्शन। ठीक है, यहाँ पर सेवन बाय सिक्स था तो वहाँ जाकर क्या हो गया? सिक्स बाय सेवन पोर्शन। ठीक है, तो अब सेल प्राइस तो हमें मालूम है, सिंपल यहाँ पर हमने सेल प्राइस की वैल्यू डालनी है वन फोर सेवन ज़ीरो और उसको मल्टीप्लाई कर देना है सिक्स बाय सेवन से। जब आप उसको सिक्स बाय सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा one two six zero rupees. तो कॉस्ट प्राइस क्या थी हमारे पास उस फ़ैन की जिस पे हमने वन बाय सिक्स प्रॉफिट लिया है, जिस पर हमने वन बाय सिक्स प्रॉफिट लिया है, उस फ़ैन की कॉस्ट प्राइस क्या थी? One thousand two hundred and sixty. ठीक है, समझ आ गई है। क्वेश्चन में हमें क्या कहा था कि हमने कॉस्ट प्राइस मालूम करनी है, जबकि सेलिंग प्राइस हमें दी हुई थी। ठीक है, तो हमने प्रॉफिट जो हमें दिया था वो रुपीस में नहीं दिया था, बल्कि पोर्शन में दिया हुआ था, फ्रैक्शन की फॉर्म में दिया था। तो हमने सिंपल फार्मूला पुट किया, कॉस्ट प्राइस कॉमन ले लिया, हमारे पास पीछे ये बच गया और सिंपल हमने फार्मूले की मदद से कॉस्ट प्राइस फाइंड कर ली। ठीक है, now we will move to question number seven. ये आप लोगों का क्वेश्चन नंबर सेवन है, बोर्ड पे लिखा हुआ, a man sold an almirah at a profit of seven and half percent. Had he sold it for rupees two zero nine he would have lost two percent. For how much the man purchased it. ठीक है, वो आपको ये बता रहे हैं कि उसने जब एक अलमीरा सोल्ड किया तो उसे इतना प्रॉफिट हुआ। ठीक है, सेवन एंड हाफ परसेंट उसे प्रॉफिट हुआ। वो कह रहे हैं अगर वो इतने में सोल्ड करता, ठीक है, दो सौ नौ रुपये, दो सौ रुपये में अगर सोल्ड करता तो उससे टू परसेंट लॉस होता। तो आखिर वो कौन सी इसकी कॉस्ट प्राइस है कि टू हंड्रेड एंड नाइन पे सेल करने से इसे लॉस होगा। ठीक है, यानी वही बात है कि हमें यहाँ पर कॉस्ट प्राइस मालूम करनी है कि उसकी अलमीरा थी कितने की कि जब उसने उसको दो सौ रुपये नौ, दो सौ नौ रुपये में सोल्ड करेगा तो उसे लॉस हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल आपके पास सोल्यूशन इसका क्या होगा, आप लिखेंगे सेल प्राइस, इस सेल प्राइस के अकॉर्डिंग हमने कॉस्ट प्राइस मालूम करनी है यानी लॉस के मुताबिक। ठीक है, ये सेल प्राइस है और लॉस हमें कितना दिया हुआ है, टू परसेंट। फाइंड हमने क्या करना है, कॉस्ट प्राइस। ठीक है, तो जो हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में फार्मूला यूज़ किया था वही हम फार्मूला यहाँ पर यूज़ करेंगे। कॉस्ट प्राइस हंड्रेड, हंड्रेड, लॉस का क्वेश्चन है इसलिए माइनस लॉस परसेंटेज। अगर प्रॉफिट का क्वेश्चन होता तो प्लस प्रॉफिट परसेंटेज। ठीक है, जैसे आपने क्वेश्चन नंबर थ्री में किए थे, मल्टीप्लाई बाय सेल प्राइस। तो आप वैल्यूज पुट कर दें, hundred minus two and sale price is two hundred and nine. सारा आप सॉल्व करेंगे आपके पास आ जाएगा two zero nine double zero और नीचे आ जाएगा नाइन्टी एट। जब आप इसको कैलकुलेटर पे सॉल्व करेंगे तो आपके पास आ जाएगा टू हंड्रेड एंड थर्टीन। ठीक है, ये आपको जस्ट एक इन्फॉर्मेशन के तौर पर प्रॉफिट दिया हुआ था, इसका कैलकुलेशन में कोई इस्तेमाल नहीं है। ठीक है, कैलकुलेशन हमने यहाँ से यहाँ तक के क्वेश्चन की की है कि अगर वो दो सौ नौ रुपये में सोल्ड करेगा अलमारी तो अलमीरा तो दो टू परसेंट उसे लॉस हो जाएगा।
ठीक है, तो वो आखिर क्या कॉस्ट प्राइस थी, तो वो कॉस्ट प्राइस हम देख रहे हैं 213 है, 213 है और 209 कम है, मतलब कम में सोल्ड की है तभी उसको 2% लॉस हुआ है। ठीक है, इट्स एन ईजी क्वेश्चन, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 3 वाला फॉर्मूला है, जस्ट लॉस और प्रॉफिट का फ़र्क है। वहाँ अगर आप प्रॉफिट का सवाल करते हैं तो प्लस प्रॉफिट परसेंटेज लगाते हैं, और अगर लॉस का सवाल करते हैं तो माइनस लॉस परसेंटेज लगाते हैं। ठीक है, नाउ अब हम ला-, एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 8। ये हमारे पास है आपका एक्सरसाइज का last question, question number 8। 3 chairs are purchased at rupees four fifty each, one of these is sold at loss of 10%. At what price should the other two be sold so as to gain 20% on the whole transaction? ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा सा समझने वाला है। वो कह रहे हैं 3 चेयर्स जो हैं वो बेची गई हैं, हर चेयर की प्राइस 450 थी। ठीक है, जब उनमें से एक को सोल्ड किया गया तो 10% लॉस हुआ। ठीक है, तो वो कह रहे हैं कि अब जो बाकी दोनों बच गई हैं उनको किस प्राइस पे सोल्ड किया जाए कि 20% प्रॉफिट पूरी अमाउंट पर हो। ठीक है, यानी तीनों को जो बेचा गया है उस पूरी अमाउंट पर 20% प्रॉफिट हो, सिर्फ एक चेयर की प्राइस के ऊपर 10% लॉस है। तो अब जो बाकी दोनों हैं उनको किस अमाउंट में बेचा जाए कि टोटल ट्रांजैक्शन यानी जो टोटल सोल्ड प्राइस होगी उसके ऊपर हमें प्रॉफिट हो। ठीक है, तो अब हम इसका सोल्यूशन देख लेते हैं board. Question number 8 solution हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं cost price of each chair. ठीक है, टोटल चेयर्स कितनी हैं? 3। ये सिर्फ एक चेयर की प्राइस है। ठीक है, अब हम देखते हैं फर्स्ट चेयर का केस क्या था। फर्स्ट चेयर का केस क्या है कि उसमें हमें लॉस हुआ है 10%। ठीक है, फर्स्ट चेयर को जितने भी प्राइस पे बेचा गया उसमें हमें लॉस हुआ है, यानी इस प्राइस पे लॉस हुआ है। ठीक है, तो अगर हम ये परसेंटेज है इसको रुपीस में फाइंड करें कि कितने रुपीस का लॉस था, तो परसेंटेज को क-, ख़त्म करने के लिए क्या, परसेंटेज का साइन ख़त्म, नीचे 100 और मल्टीप्लाई बाय कॉस्ट प्राइस। ठीक है, तो ये हमारे पास कैंसिल आउट, हमारे पास आया 45 रुपीज़, मतलब 45 रुपीज़ का लॉस हुआ है। तो कितने की बेची गई थी ये, ये चेयर कितने की बेची गई थी, ये कैसे पता चलेगा? Cost price minus loss price. Cost price क्या है 450 और लॉस क्या है 45, तो हमारे पास क्या आ जाएगा 405, यानी इस कीमत पे पहली चेयर को बेचा गया था जिसकी वजह से 10% लॉस हुआ था। ठीक है, अब सेकंड केस क्या है? सेकंड केस है, आप चाहे इसको लिख लें फर्स्ट केस और इसको लिख लें सेकंड केस। सेकंड केस है कि हमें प्रॉफिट चाहिए 20% ऑन होल।
ऑन होल ट्रांसैक्शन, यानी पूरी सेल प्राइस पे हमें ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट चाहिए, ठीक है। तो ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट किसका, यानी इसका। तो अब हमारे पास ये तो एक चेयर की प्राइस है, यहाँ पर हम अगर तीन चेयर्स की प्राइस फाइंड कर लें साथ ही तो वो कितनी होगी, थ्री इंटू फोर फिफ्टी कितनी हो जाएगी, one three five zero rupees. ये होगी तीनों चेयर की कॉस्ट प्राइस, ठीक है। तो इस प्राइस पे हमें प्रॉफिट चाहिए, यानी अब हमने कितने का बेचना है कि हमें ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट हो। तो प्रॉफिट परसेंटेज को हम रुपीस में कन्वर्ट करते हैं according to the price of three chairs. ये कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास क्या बचा, two into one thirty five. अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, टू सेवेंटी रुपीज़। यानी इस पूरी प्राइस पे टू सेवेंटी रुपीज़ का हमें प्रॉफिट चाहिए, ठीक है। तो अब हमारे पास क्या बनेगी सेल प्राइस, सेल प्राइस हमारे पास बनेगी तीनों चेयर की कॉस्ट प्राइस प्लस इतना प्रॉफिट, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, रुपीज़ वन सिक्स टू ज़ीरो। तो अब ये टोटल सेल प्राइस है तीनों चेयर्स की, ठीक है। ये सेल प्राइस थी पहली चेयर की। तो अगर हम इस, इस सेल प्राइस को माइनस कर दें इस सेल प्राइस में से, तो पीछे जो बचेगी वो दो चेयर्स की कीमत बचेगी, ठीक है। तो sale price of two chairs, या आप लिख सकते हैं sale price of remaining two chairs, वो क्या होगी, one six two zero minus four zero five, वो हमारे पास क्या आ जाएगी, वन टू वन फाइव। यानी जो चेयर लॉस पे बेची गई वो फोर ज़ीरो फाइव थी, और जिन चेयर्स में से प्रॉफिट गेन करने की कोशिश की गई वो क्या थी, वन टू वन फाइव। बाकी दोनों चेयर्स इस कीमत पे बेची गई, तो हमें ट्वेंटी परसेंट प्रॉफिट हो सका इस कॉस्ट प्राइस पे, ठीक है। This is the cost price of three chairs and this is the cost price of one chair, सिर्फ एक चेयर की। तो पहली चेयर पे हमें लॉस हुआ था टेन परसेंट, यानी पहली चेयर इतने की बेची गई। अब जो हमने ट्वेंटी परसेंट गेन करना था वो गेन करना था तीनों चेयर्स की कीमत पे, सिर्फ एक चेयर की कीमत पे नहीं करना था बल्कि होल ट्रांसैक्शन। इस वजह से हमने थ्री चेयर्स की कीमत मालूम की है कि पूरी चेयर्स की कॉस्ट प्राइस पे हमें अब गेन चाहिए था, तो उस गेन के लिए हमने तीनों चेयर्स की कीमत पे ट्वेंटी परसेंट मालूम किया, यानी टू सेवेंटी। तो हमें टू सेवेंटी रुपीज़ मज़ीद लेने हैं। वन थ्री फाइव ज़ीरो में टू सेवेंटी प्लस किया तो ये टोटल सेल प्राइस है, यानी कि पहली चेयर इतने में बेची गई और बाकी दोनों चेयर इतने में बेची गई, तो हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट हासिल हुआ, ठीक है। यहाँ पर आपकी एक्सरसाइज थ्री पॉइंट वन फिनिश हो जाती है। अब हम थ्री पॉइंट टू स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट लेक्चर से। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।